देश का उभरता digital media network JT news only truth.
Shiv मंदिर तोड़ा, होली मनाना मुश्किल, बहन बेटियां सुरक्षित नहीं, स्कूलों में इस्लामी प्रार्थना। हल्द्वानी के इन हिंदुओं की पीड़ा क्यों नहीं दिखाता मीडिया? उत्तराखंड के हल्द्वानी में रेलवे की जमीन पर अवैध कब्जे के मामले में मीडिया के वामपंथी वर्ग ने महज एक ही पक्ष को पीड़ित दिखाकर रिपोर्टिंग की। सुप्रीम कोर्ट में इस मामले की अगली सुनवाई 7 फरवरी 2023 को होनी है, जिससे पहले वो सोच समझकर ये नैरेटिव गढ़ा गया कि इस मामले में राजनीतिक सोच काम कर रही है, जिसके निशाने पर मुस्लिम समाज के लोग हैं। लेकिन जब एक मीडिया चैनल ग्राउंड जीरो पर जाकर वनभूलपुरा में बचे कुछ हिंदुओं के हालात जाने, तब सच्चाई कुछ और ही निकली। पेश है उस बातचीत के कुछ मुख्य अंश। अन्य मीडिया संस्थानों की तरह हमने सड़कों के किनारे जमा लोगों का पक्ष जानने की बजाय गलियों के अंदर जाने का फैसला किया। इसी तलाश में हम इंदिरा नगर बस्ती में गए, जहां अभी कुछ ही हिंदू बचे हुए हैं। हमने उनसे बात करनी चाहिए तो पहले तो वो तैयार नहीं हुए। हमें लगा कि इनके अंदर हाई कोर्ट द्वारा अतिक्रमण हटाने के आदेश को लेकर गुस्सा है, लेकिन असलियत कुछ और ही निकली। वहां के हिंदू अपनी और अपने परिवार की सुरक्षा को लेकर बेहद डरे हुए थे। हमें लगा कि यह डर कुछ ही लोगों में होगा, लेकिन हमने एक एक करके बुजुर्गों, युवा, बच्चों, महिलाओं और पुरुषों से बात की तो एक भयावह तस्वीर सामने आई। चर्ची और शराबी घरों पर मारते हैं लात। लगभग बहत्तर वर्षीय एक वृद्ध व्यक्ति ने हमें बताया कि उनके लिए इलाका मुसीबतों से भरा हुआ है। उनका कहना था कि उनके घरों में चरस और शराब के नशे में लात मारी जाती है, जिसका विरोध करने पर एक दूसरे पर आरोप लगाकर मामले को शांत कर दिया जाता है। वृद्ध के अनुसार लगभग 10 साल में वन भूलपुरा इलाके के हिंदुओं के लिए बदतर हालात हो गए हैं, क्योंकि मुस्लिमों की आबादी तेजी से बढ़ी। वृद्ध के आसपास मौजूद कुछ लोगों ने बताया कि उनके पानी के समरसेबल खोल दिए गए हैं और चोर का पता ही नहीं चला। इंदिरा नगर के एक युवक ने हमें बताया कि वनभूलपुरा क्षेत्र में लव जिहाद की घटनाएं होती हैं। एक लड़की का उदाहरण देते हुए हमें बताया गया कि रातों रात उसको लेकर हैदराबाद पहुंचा दिया गया था और बाद में वह प्रेग्नेंट होकर वापस आई। हमें बताया गया कि लड़की के परिजन भी अपनी बेटी की वापसी की उम्मीदों को खो चुके थे। वहीं एक टेक टू वहीं एक अन्य दिव्यांग व्यक्ति ने हमें बताया कि उनका भाई कभी हिंदू हुआ करता था, जो अब इस्लाम कबूल कर चुका है। इसके लिए उसने अपने भाई के साथियों को जिम्मेदार बताया और खुद को हमेशा के लिए अपने धर्मांतरित भाई से अलग हो जाने की जानकारी दी।
बजरंग दल जिला संयोजक जोगिंदर सिंह जोगी ने भी वनभूलपुरा में लव जिहाद जैसी घटनाओं का होना स्वीकार किया। इंदिरा नगर के हिंदुओं ने हमें बताया कि पहले की सरकारों में वो होली भी ठीक से नहीं खेल पाते थे। उन्होंने बताया कि होली का दहन से पहले भारी पुलिस फोर्स लगती थी। हालांकि इलाके के हिंदुओं ने कहा कि भाजपा सरकार में उनकी सुनवाई पुलिस में भी होती है और किसी घटना पर कार्रवाई भी की जाती है। लगभग पैंसठ वर्षीय एक बुजुर्ग व्यक्ति ने हमें बताया कि कभी सत्यनारायण तिवारी नाम के व्यक्ति का वनभूलपुरा क्षेत्र में एक घर हुआ करता था। घर के बगल में उन्होंने मंदिर भी बनवा लिया था। कुछ दिनों बाद वो घर छोड़कर चले गए और उनके घर के साथ मंदिर को भी तोड़कर मुस्लिमों ने कब्जा लिया। अब वो वहां रह रहे हैं। धरने में शामिल नहीं हुए तो दिखाई नाराजगी। वनभूलपुरा के इंदिरा नगर के हिंदुओं ने हमें बताया कि उन्हें भी धरने में शामिल होने के लिए कहा गया था, लेकिन वो नहीं गए। उनका कहना था कि इस बात से मुस्लिम नेता काफी नाराज हुए थे और उन्हें उल्टा सीधा सुनाया गया। एक महिला ने हमें बताया कि उन्हें दुआ पढ़ने के लिए बुलाया गया, जिस पर उन्होंने बुलाने वालों को भगवान की प्रार्थना करने के लिए कहा। इस बात से धरने के आयोजक नाराज हो गए और लौट गए। स्कूल में हिंदू बच्चों को पढ़ाई जाती है उर्दू और इस्लामी प्रार्थना। वनभूलपुरा के दो नाबालिग हिंदू बच्चों ने हमें बताया कि स्कूल में उन्हें उर्दू पढ़ाई जाती थी। जब हमने उनसे स्कूल में पढ़ाई जाने वाली प्रार्थना सुनाने को कहा तो उन्होंने हमें इस्लामी प्रार्थना सुनाई। हमें स्कूल का नाम एस एन पब्लिक स्कूल बताया गया। इस बीच बच्चों के अभिभावकों ने हमें बताया, जब उन्हें अपने बेटों को स्कूल में उर्दू और इस्लामी पढ़ाई पढ़ाने की जानकारी हुई तो उन्होंने वहां से नाम कटवाकर दूसरे स्कूल में लिखवा दिया था। वनभूलपुरा की कुछ हिंदू महिलाओं ने हमें बताया कि जब वो कहीं आती जाती हैं तो उन्हें सड़क पर रोका जाता है। उनके मुताबिक हिंदू बहन बेटियों के साथ अभद्रता की जाती है और विरोध पर उनके घरों में मांस तक फेंक दिया जाता है। बजरंग दल जिला संयोजक ने एक निजी चैनल से बातचीत में कहा था कि वनभूलपुरा में बचे कुचे हिंदुओं की बहन बेटियां सुरक्षित नहीं हैं। अपनी सुरक्षा की मांग के साथ हमसे बात करने वाले हिंदुओं ने अपना नाम प्रकाशित न करने की अपील की।
ऐसे ही बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए JT news only truth और सब्सक्राइब करें हमारा YouTube news channel JT news only truth.